Welcome to my channel Indian mom. Hello guys, आजकल कोरोना वायरस बहुत तेज़ी से फैल रहा है। हम लोग जहाँ भी सुनते हैं, आसपास किसी से बात करिए या पड़ोस मोहल्ले में सभी जगह आजकल बस इसी पर चर्चा हो रही है या फिर किसी ना किसी को इस वायरस ने घेरा हुआ है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग भी कोरोना वायरस का इंजेक्शन टीका लगवा लीजिए। ये आसानी से सभी सेंटरों में उपलब्ध है। मैंने और मेरे हस्बैंड ने भी Corona Vaccine का टैबलेट टीका लगवा लिया है। ये लगवाने पहले तो मुझे बहुत डर लग रहा था, लेकिन लगवाने के बाद ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। लोग बोलते हैं कि दर्द होता है या फीवर वगैरह आ जाता है, कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है तो हॉस्पिटल वाले पैरासीटामोल की दो टैबलेट देते हैं। अगर आपको बदन दर्द या हल्का फीवर वगैरह महसूस हो तो आप एक टैबलेट खा लीजिए तो आपको आराम हो जाएगा। और जो कार्ड होता है उसमें सारी जानकारी लिख कर देते हैं, तो आप कि दूसरा टी वैक्सीन कब लगनी है तो आप कार्ड में डॉक्टर का नंबर भी होता है। अगर आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम हो टीका लगवाने के बाद तो आप उनसे बात करके राय ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग भी Corona Vaccine का टीका ज़रूर से लगवा लीजिए। और हाँ, उसके बाद आप लोग ढील मत डालिए, क्योंकि उसके बाद भी हमें mask पहनना ही है। हम बाहर निकलें तो हमेशा mask लगा कर ही निकलें, क्योंकि तभी इस वायरस से बचने के लिए हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने आप को सेफ रखें और कुछ ज़रूरी चीज़ों का पालन करें, ज़रूरत होने पे ही बाहर जाएं। तो ये mask बनाने की बहुत ही आसान विधि है। आप इस तरह से ग्यारह बाई ग्यारह का एक पीस लेकर इस तरह से आप mask की कटिंग कर लीजिए और सिलाई कर लीजिए। तो आप घर पे भी mask बना सकते हैं आसानी से। इन mask घर पे बने mask आसानी से धोए भी जा सकते हैं, क्योंकि हम जो mask बाहर लगा कर जाते हैं तो उसे दोबारा हमें यूज नहीं करना चाहिए, या तो आप उसको क्लीन करके यूज कीजिए। तो अच्छे से धो लेंगे और साफ़ कर लेंगे हम, तो फिर उसे यूज करने में आसानी रहेगी, तभी हमारे लिए वो सुरक्षित रहता है, वरना फिर वो सारे कीटाणु हमारे शरीर में प्रवेश कर सकते हैं। ऐसे mask बनाकर आप अपने घर में भी यूज कीजिए और जिनके पास mask नहीं है उनको भी हेल्प कर सकते हैं। आप इस तरह के mask बनाकर दे सकते हैं। ये mask किसी भी कॉटन के कपड़े या ओल्ड कपड़ों से भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए, नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए।
वैक्सीन लगवाने के बाद, घर आने के बाद आप रोज़मर्रा के ज़रूरी काम अपनी लाइफ के नॉर्मली कर सकते हैं, क्योंकि वैक्सीन लगवाने के बाद किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। आप आकर तुरंत भी सारे काम कर सकते हैं और चाहें तो थोड़ा रेस्ट भी कर सकते हैं। वैसे वैक्सीन लगाने के बाद वो लोग वहाँ पर हॉस्पिटल में आधा घंटा वहीं पर बिठा कर रखते हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम हो तो इसलिए वो देख सकें तुरंत आपको और सही ट्रीटमेंट दे सकें। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप इस तरह का mask बनाइए और घर में और ख़ुद भी यूज़ कीजिए और लोगों की भी हेल्प कीजिए। ये देखिए, ये mask बनने के बाद कुछ इस तरह से सिलाई करने के बाद तैयार हो जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.